Hello everyone, welcome to knowducation. Guys, final year students बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में थे कि अब उनके एग्ज़ाम्स का क्या होने वाला है। पहले तो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने नोटिफिकेशन में फाइनल डेट शीट भी अनाउंस कर दी थी और online exams होने वाले थे, लेकिन अब DU की एक न्यू नोटिफिकेशन आई है। तो इस वीडियो में हम उसी न्यू नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि उसमें आपके लिए क्या लिखा है। तो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर एग्जामिनेशन ब्रांच के लिए नोटिफिकेशन है। यहाँ पे लिखा हुआ है postpone of final semester term year examination including examination of SOL and NCWeb in OBE mode to be conducted remotely as per notified date sheet for all UG PG programs for the academic year 2019-20। यानी कि जो आपकी ऑनलाइन ओपन बुक एग्जामिनेशन होने वाली थी वो अब पोस्टपोन हो गई है और ये सभी के लिए है, regular SOL plus NCWeb students और under graduate and post graduate दोनों के लिए। तो देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। इसमें आगे लिखा गया है कि प्रेजेंट सिचुएशन को देखते हुए सबके लिए एग्ज़ाम दे पाना या ले पाना पॉसिबल नहीं था, इसीलिए एग्जामिनेशन को आगे पोस्टपोन किया गया है। उसके बाद यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, उन्हें भी एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले लिखा गया है कि जो यूजी पीजी प्रोग्राम्स की न्यू डेट शीट है फाइनल ईयर के लिए, वो नोटिफाई की जाएगी 3 जुलाई 2020 को और जो एग्जामिनेशन है अब वो स्टार्ट होंगी फ्रॉम 10 जुलाई 2020। तो यानी अब आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो 10 जुलाई से स्टार्ट होंगे। फिर सेकंड पॉइंट है कि जो गाइडलाइंस पहले 14 मई को रिलीज़ की गई थी वो गाइडलाइंस इस बार भी सेम ही रहेंगी। पोस्टपोन होने से उन गाइडलाइंस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो सेम गाइडलाइंस ही इस बार भी फॉलो होंगी। फिर पॉइंट नंबर 3 है कि जो भी एक्टिविटीज़ या फैसिलिटीज़ नोटिफाई की गई थी एग्जामिनेशन ब्रांच द्वारा ओबीई के लिए फॉर द एकेडमिक ईयर 2019-20, उसमें भी कोई चेंज नहीं रहेगा, वो सारी नोटिफिकेशंस अनचेंज्ड रहेगी और उस रिगार्ड में कोई भी फर्दर नोटिफिकेशन इशू नहीं की जाएगी। यानी कि दोस्तों सीधा मतलब ये है कि बाकी जितनी भी नोटिफिकेशंस थी उनमें कोई भी चेंज नहीं किया गया है, सारी नोटिफिकेशन, एक्टिविटीज़, फैसिलिटीज़ सेम ही रहेंगी। बस एक चेंज आया है, वो चेंज ये है कि जो पेपर आपके पहले होने थे जुलाई की बिगिनिंग से, अब वो 10 जुलाई से स्टार्ट होंगे, यानी आपके पेपर जस्ट पोस्टपोन हुए हैं, बाकी और कोई भी चेंज नहीं है। इसके अलावा भी सेकंड पेज पर काफ़ी पॉइंट्स लिखे गए हैं, आप उन पॉइंट्स को भी एक बार रीड कर लेना। तो ये थी DU की न्यू नोटिफिकेशन। दोस्तों ये नोटिफिकेशन सिर्फ थर्ड ईयर स्टूडेंट्स के लिए है, first and second year students के लिए पहले ही नोटिफिकेशन आ चुकी है, जिसमें DU ने क्लियरली कहा था कि first and second year students directly promote कर दिए जाएंगे उनके असाइनमेंट्स और लास्ट ईयर सेमेस्टर के मार्क्स के बेसिस पर। तो इस नोटिफिकेशन से फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर का कोई लेना देना नहीं है। ये नोटिफिकेशन सिर्फ फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए है जिनके एग्जाम्स होने वाले थे लेकिन अब उन्हें पोस्टपोन कर दिया गया है। तो आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना।
अब इस न्यू नोटिफिकेशन से बच्चे एक बार फिर से कन्फ्यूजन में है। DU और यूजीसी ने सबको एक बार फिर से कन्फ्यूजन में खड़ा कर दिया है कि पेपर कैंसिल होंगे या नहीं होंगे, पोस्टपोन करने का क्या मतलब है। इन सब सवालों के जवाब सिर्फ DU ही दे सकता है। बट स्टिल अगर आपका कोई डाउट है तो आप knowducation से Instagram पर जुड़ जाएं, आप वहाँ पर मुझे मैसेज करके अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप कमेंट में भी अपने डाउट मुझसे पूछ सकते हैं। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए। ऐसी ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन भी ऑन कर दें।